स्वागते आपको यूट्यूब चैनल पिनोच पे अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे ने है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले है जैट टॉरेस स्टॉक को लेके इंटरस्ट में है तो अभी यहाँ पे जैट रूरेस में बात करते हैं दोस्तों आपको पता है जिसके पहले भी जितने भी अपडेट्स आया है हम लोगों ने कोशिश किया आपके साथ शियार करने के लिए चोटा सा वीडियो के मादधम से और जैट रू चल रहा था 15 रूपे के नीचे भी तबी भी हम लोगों ने आपको बताया कि खरिद के रख सकते हैं आगे इसमें रिटन मिल सकता है तो यहाँ पर च्छे मेना पहले से इंफ्रमोशन आम लोग निकालते हैं आपको आके और भी इंफ्रमोशन दिखाएंगे वीडियो में प पहले श्टॉक का प्राइस 27.55 के आसपाच चल रहा था तो आप समझ सकते हैं कि मतलब कितना जादा रिटन दिया है दोस्तों 27.55 के आसपाच चल रहा था उसके बास टॉक ने जो है अच्छा-कासा रिटन दिखा है बताया था कि जैसा अभी प्राइस जो है आपर सरकेट लग रहा है या फिर जैसा प्राइस अभी मजबूत ही दिखा रहा है तो फिलाल जो है कि इतना दिन में स्टॉक 100 दिर्सों तो पहुच सकता है तो वो भी हम लोगों ने शेयर किया था आपके साथ तो हम लोग देखते तो कुछ महेने से या फिर जो है कुछ महेने से स्टॉक में जो है आच्छा कासा मजबूत ही दिखा है और कुछ हफ्तों सो जो है स्टॉक आच्छा कासा चल रहा है और कंटिनुआसली स्टॉक में आपर सरकेट कंटिलर से देखने को मिल रहा है तो बहुत सारे इंवेस्ट तो आपर security चल रहा है तो यहाँ पर अगर आज का हम लोग देखते हैं इंफरमेशन कितना रिटान दिया है तो देख सकते है कि 4.98% का जो है रिटान यहाँ पर अभी तक दे चुका है आज का इंफरमेशन जैसे कि आपको पता है यह हम लोग Google से इंफरमेशन शेयर कर रहे है आपके सथ तो यहाँ पर live information हम लोग को देखने को मिलता है अच्छा यहाँ पर रहता है तो यहाँ पर देखते हैं तो 4.98% का जो है एक आच्छा रिटान दे लिए तो छोटा स्टॉक 4.98% का अच्छा रिटान यहाँ पर बोल सकते हैं हम लोग एंड अमांट बात करते हैं कोई अभी इस टॉक को शायर से बेच नहीं रहा होगा क्योंकि यहाँ पर सबको पता है अभी कि स्टॉक में तो अच्छा कासा रिटन मिलने ही वाला है अगर जेटरेस में हम लोग बात करते हैं तो हम लोग पता है कि airlines में से सबसे पुराना जो है जो है जेटरेस और सबसे अच्छा भी जो बोल सकते है कि चल सकता है या पर चल रहा था पहले भी जेटरेस बीच में इसमें जो इशूस आया था उसके चलते जेटरेस में जो है डाउंटेंड देखने को मिला था and NCLT के पा जाने के बाद जो है रिजलिशन प्रसेस में बहुत समय लग गया है लेते हैं क्योंकि जेटरेस जैसे की पुराना कमपानी तो हम लोग एक बाद या पर सोचें के लिए कि जेटरेस में अभी तक कितना रिटान या पर लाज दिया है इनवस्टर्स को तो दस साल का इंफोरमेशन निकालते हैं तो दस साल में जेटरेस्टर्स ने जो है 91.47% का जो है loss दिया है अपने investors को जो कि बहुत ज़ादा हमलुग बोल सकते हैं कि investors को loss देखने को मिला है जेटर इसके stock में तीन साल का information निकालते हैं तो तीन साल में stock ने जो 88.39% का loss दिया है investors को अगर एक साल का information निकालते हैं तो एक साल में आप देख सकते हैं 180.53% का return दिया है तो एक साल में अच्छा कासा return दिया है stock ने एक मेने का information निकालते हैं एक मेने के अंदर stock ने 143.16% का return दिया है एक हफते का हम लोगों पता है stock जो आपर सकर्ट में चल रहा है तो एक अपते का अगर देखते हैं कि ये stock में कितना percent return to 87.47% का return दिया है तो अच्छा ये stock में जो है मजबूत ही दिखा रहा है बहुत जल्दी ये stock जो है 100 रुपे के उपर या फिर 100 रुपे के उपर जा सकता है क्योंकि जैसा आभी stock में जैसा हम लोगों ने देखा है कि आपाड सकता है अभी हम लोग देखते हैं कि J-ROS के बारे में क्या update निकल के आया है तो यहाँ पे screen पे हम लोग देख रहे हैं कि the consortium had placed a bid of nearly 1000 करोर ahead of the deadline on November 3rd के लोग capital and moralal jalan consortium have deposited the performance security of approximately 150 करोर तो यहाँ पे जो है 3rd November का जो है information निकल काया था जो जो जे deadline था उसके बाद के यहाँ पे देख सकते हैं कि catalog capital and moralal jalan जो है फिलाल performance के security के लिए approach जो है deposit किया है 150 करोर तो यहाँ पे already deposit हो चुका है 150 करोर the selected bidder has submitted the performance security of rupees 150 करोर to the reservation professional decision professional को 150 करोर जो है दे दिया गया है bidder के और से तो यहाँ पे आगी का information देखते हैं तो under the norms of the insolvency and bankruptcy code a bidder has to deposit this amount to be to bin the party in a bond तो यहाँ पे जो एक rules regulations था insolvency and bankruptcy के code में उसके basis में देखते हैं तो bidder को जो है deposit amount देना था जो इन लोगों ने दे चुका है this is to ensure that the bidder doesn't withdraw its plan letter उसके पीछे क्या reason है तो यहाँ पर हम लोगों देखने को मिल रहा है कि बहुत time दिखाया और खरिद भी लिया है तो अभी यहाँ पे देखते हैं तो जो deposit के हिसाब से जो देना होता है amount ताके वो लोगों बात में ना withdrawal ना करें उसके चलते जो है 150 करोर जो है deposit कर दिया गया है along with this if the winner bidder is unable to execute the proposed plan the amount is forfeited तो यहाँ पे जो है फिलाल 150 करोर दे दिया गया है मिस्टर जलान से तो यहाँ पे एक बहुत बरा यह हम लोग बोल सकते है अपडेट है जेटरेस के लिए और जेटरेस के stock में जो भी interest रखते है उसके लिए Kello Capital and Mudahilal Zeland are the new owner of the JTB. The Kellogg and Zeland Consortium had placed a bid of nearly 1,000 करोड दे लेंडर्स के लिए 9.5% of equity in Japan and the JTB. 提 जेटरेस अपाने रखते हैं करें लिए 7.5% equity in Loyalty Rewards Company Intermiles. The Consortium had outpaid pilot turned entrepreneur Sanjay Mandibariya of FSCT who had placed a bid along with Imperial Capital. तो यहाँ पर जो है अभी नाम फाइनल हो चुका है यहाँ लोगों पता है बहुत दिन हो गया है और कर लोग कॉंसरें टीम जो यह जो प्लेज बीड है ऑफ नेरली 1000 करोर तो इन लोगों ने जो बीड रखा था वो लगभग जो 1000 करोर के आसपास लखा था उसके बाद जो यहाँ पर बताया जा रहा कि लेंडर्स विल अलसो गेट 9.5% अफ एकुरिटी तो जो लेंडर से उसको जो है 9.5% एकुरिटी मिलेगा एलोंग उइट उसके साथ 7.5% एकुरिटी इन लोयलेटी रिवर्स कमपनी इंटर माइज तो इसके साथ भी 7.5% एकुरिटी मिलेगा तो यहाँ पर J-2S में एक अच्छा कासा हम लोग बोल सकते हैं कि आभी मजबूती दीख रहा है या फिर अच्छा कासा अपडेट भी आ रहा है तो जो कि J-2S के इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छा खबर हो सकता है तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो बनाने का माकसर रही था कि J-2S के बारे में जो आपडेट आया है एक छोटा सा वीडियो के माध्धम से आपके साथ शेयर करने के लिए अगर आपको और भी कुछ जाना है यह श्टॉक के बारे में तो जरूर कमेंट करके बता सकते हैं और जैसे कि हम लोगों ने वीडियो के शुरू बात में बताया है कि फिलाल जो है अभी J-2S में खरीददरी नहीं हो पा रहा है कि श्टॉक जो है कंटिनुवासली आपार सकेट दिखा रहा है उसके चलते जैटोय स्टॉक में जो है खरीददरी नहीं हो रहा है तो यहाँ पे जिसने भी खरीद के रखा है तो कोई भी फिलाल बेश नहीं रहा है ऐसा हम लोगों लग लग रहा है तो विडियो को यहाँ पे complete करते जो भी हम लोगों ने update दिया है आपको कोशिश के accurate update देने के लिए तो यहाँ पे complete करते आशा करते जो भी information दिया है अच्छा लगा रहेगा अगर अच्छा लगा है तो like and share ज़रूर कीजिए अगर आप हमारे यूटूब चैनल पे ने हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना